मसीह समाज ने शुक्रवार को गुड़ फ्राइडे का गमगीन तिवहार मनाया और इस परिपेख्ष में कैथलिक क्रिष्टन समाज के सेंट जोसेफ वरकर्स चर्च सिक्टर 6 से क्रूस यात्रा निकाली गई गुड़ फ्रेडे वह दिन जिसे मसीही समाज एक गमगीन तिवहार के तोर पर मनाता है क्योंकि आज ही के दिन इसाई धर्म के धर्म गुरू जीजस ट्राइश को यहूदियों ने अपना दुस्मन मानते हुए उन्हें मौत के घाट उतारने का इरादा लेकर उन्हें क्रूस पर लटका दिया उसके बाद उन्हें जमीन में दफना दिया था ताकि यहूदियों की रहनुमाई कोई न कर सके परंतु ठीक उसके दो दिन बाद प्रभू ईसु मसी ने दुबारा प्रकट होकर यह बता दिया कि सच्चाई के राह पर चलने वालों को और सब से प्रेम करन वालों को कोई मिटा नहीं सकता इसलिए गूट फ्राइडे का तेवहार मसीही समाज द्वारा मनाया जाता है इसी तेवहार को मनाते हुए कैथलिक क्रिस्चन समाज के सेंट जोसफ वरकर्स चर्च सेक्टर 6 से क्रूस यात्रा निकाली गई जिसने पूरे टाउंशिप छेत एडी विंसेंट ने क्रूस यात्रा और गूट फ्राइड़ पर हुए आयोजन की जानकारी मीडिया को दी मेरा नाम एडी विंसेंट है मैं पडली का सची हूँ पडली परिशत का सची हूँ इसा मसी को जो योदी लोग होते हैं वो डाकू समझ के उनके जो उपदेशों के उनके उपदेशों को को सुनके उनको लग रहा था कि उससमें जो अन्याई चल रहा था इनकी रहने से उनका जो अन्याई आगे नहीं चल सकता तो चाहते थे कि इनको मार डाले तो इनोंने उनको पकड़ कर खाफी प्रताड़ना दिया प्रताड़ना देने के बाद उनको क प्रूस पर लटका जाता है और उसके बाद इस्टर के रोज उनका पुनरजनम होता है। और प्रेम का संदेश दिया है। तो उसी को हम फॉलो करते वे आज हमने दिखा है कि बढ़ी दुपैरी में भी हम उसी रास्ते पर हम इसाई समझता है चल रहा है। पुरा पड़ा जाएगा वाइबल पठन होगा उसके बाद उनका पुनरजनम है उसकी खुशिया मनाई जाएगी। शुकरवार को मसीह समाज ने अपने आराध्य धर्मगुरू उसा मसी को क्रूस पर चड़ाय जाने का गमगीन तेवहार मनाया और अब रहिवार को उनके पुनरजनम को इस्टर तेवहार की तरह मनाने की तैयारी में जुट गए हैं। इस दिन भी देर राध गिर्जा घरों में विशेश प्रातना सभाएं आयोजीत की जाएंगी जिसमें देश और दुनिया के लिए खुश हाले की कामना की जाएगी। Grand A.C.N. News के लिए भिलाई से संतोर शर्मा की रिपोर्ट